दोस्तो लाँच हो चुका है और प्री बुकिंग वी चल रही है विए रेनो 2Z की और ऐसे के अंदर भी आप बहुत सारी बाते हैं इन स्लोन के बारे में जहां वर अगर बात करते हैं इसके फीचर्स की, कैमरा क्वालिटी की यह अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर वगरा की तो बहुत सारी बाते हैं बहुत सारा मसाला मिला के मैं आज आपके शेर करने वाला हूँ इसी रेनो 2Z के बारे में हेलो दोस्तों मेरा नाम है दीपक और आपका स्वागत है हमारी चैनल एंड्रोइड गुरुजी में दोस्तों अगर आपने मुझे अब तक फेस्टुक पे इंस्टेग्राम ट्विटर फॉलो नहीं किया तो वहाँ जाके आपकर सकते हैं सारी लिक आपको डेस्क्रिप्शन के अंदर देखने को मिल जाएगी बात करते हैं इसी रेनो 2Z के बारे में दोस्तों ओपो के जो फोन है अपनी रेनो सीरीज को लेके उनकी जूमिंग क्वा लिड की डिस्प्ले अब कुछ जो लोग ही सोच रहे होंगे हमें फूल एच्टी प्लस को बोलना यहाँ भूल गया हूं लेकिन ऐसी बात नहीं है आपको यहाँ पर एक्चुल के अंदर ही फूल एच्टी प्लस का सपोर्ट देखने को मिलता ही नहीं है यानि यहाँ पर आ बात करते हैं राम और रोम की तो यहां में रहाँ जीपी राम 256 जीपी का वेरियंट अब यहां पर हुए मतब 8 जीपी रहम देदी 256 जीपी दे दिया बहुत अच्छी बात है लेकिन एक छोटा सा वेरियंट और निकाल देते यार 6 जीपी रहम का या फिर 128 जीपी रोम ऐस प्राइश रिंज क्या है वह बताउगो मापको वीडियो के लास्ट में बात करते हैं फोन के प्रोसेसर की अब पतानी आदल से मजबूर है या क्या है प्रोसेसर तो अच्छा है लेकिन मेडियाटेक कहीं क्यों यूज करना है स्नैप ड्रागरिं कि तरफ जाओ का अच्छा लेकिन अब अच्छी बात तो मैं यहां पर क्या बता हूं आपको गेम विम खेलना है तो मतब चल जाएंगे लेकिन स्नैप ड्राइगन होता है बुरा ही नहीं करूंगा लेकिन कम्याज है लेकिन अगर आपको स्नैप ड्रेगन दे देते यार प्राइस नेंज भी बहुत है अ आज का जो चलन चल रहा है क्वाड का लेकिन 64 दे देते यार 64 भी नहीं दिया यहां बरा को दिया है 48 मेगा पिक्सल का सोनी आयमेक्स 586 जो के पुराना सेंसर है पहले भी बहुत बार यूज कर चुके है सोनी आयमेक्स 586 को अब ऐसे गंदर मतलब जो है दुनिया मतलब मेगा पिक्सल का वाइट एंगल दू मेगा पिक्सल का वे बिलता आपको डेफ सेंसर फिर से दो मेगा मेगा मेंदा आपको मैक्रो के लिए या फिर कुछ 3D स्कनिंग वगरे के लिए और रिव बात करते हैं 48 प्लस 8 प्लस 2 बस खतम गानी यहां पर आपको 64 मेगा पिक्सल देखने को नहीं मिल रहा है जो कि इस फोन की बहुत बड़ी कमी है क्योंकि मार्केड के अंदर इस प्राइस रेंज के अंदर या फिर इससे भी कम प्राइस रिंज के अंदर 64 मेगा पिक्सल के फोन अवैलिबल है तो लोग आपका फोन क्यों लेंगे यहां पर दोर चोचन संगा एक फोन आने वाला है और एक कंपनी और है नाम नहीं बता हूँ आपको वहाँ पर सो मेगा पिक्सल की बात चल रही है कैमरा के अंदर अब देखो आता कब वह बात अलग है लेकिन यार आप क्या करें 16 मेगा पिक्सल बहुत पीछे रहागे बहुत पीछे रहागे अर बात करता है रेनो 2Z सीरीज की तो मतब थोड़ी सी कम्या लगी मुझे आपर मतब जब हाइप देखे मैंने इस फोन के तो मतब लग रहा था बहुत कमाल फोन होने वाला है लेकिन थोड़ी सी कम्या लगी इस फोन के बारे मुझे और यह नहीं कहूंगा कि फोन पुरा है फ तो अच्छा नहीं रहता क्योंकि आल्मोस्ट आप फोन देखो 4300 की 4500 की इन फैक सैमसंग के फोन 6000 अमेस तक भी पहुंच रहे है तो बैटरी का बहुत बड़ा मैटर होता है क्योंकि आप पूरे दिन उसके पीच्छे वो लीड लगा के नहीं क्यों सकते आप वरोसा करते ह है थोड़ी सी बड़ी आए तो ऐसा नगर 4500 एमेस की बैटरी होती तो भी एक बैटर आप्शन आपके लिए हो सकता था अगर हम एक आवर्व्यू की बात करते हैं तो मिलते हैं आपको फूल एच्डी या फिर सुपर अमर्ड देखने को नहीं मिल रही है रैम आपको मिलती यहां पर आपको छोटा वेरेट नहीं मिलता है कैमरा मिलता है रेर के अंदर 48 प्लस 8 प्लस 2 फ्रेंट वेकर बेड़ आपको 16 मेगा पिक्सल का बैटरी मिलते हैं चार हजार एमेज की और भूप चार्जिंग का सबूर मिल जाता है यहां पर और प्रसर्टर मिलता है आपको एक छोटी सी कमी और माब बदा देता हूं जो फ्रेंट कैमरा है वह मिलता आपको मॉनिटराइज पॉप अप कैमरा होता है उसके बहुत सारे नेगेटिव बात भी होती है पहली बात तो ओल्ड फैशन है बहुत ओल्ड फैशन है ठीक है यह मतलब अब नहीं चलेगा पंछ नहीं लग i.e.I. लेकिन छोटी सीस बदाता हो आपको किसी ने वाटस आप पर वी डिडियो कॉल किया तो आपके फोन के अंदर जो आपके पॉकेट में पाटे है ना पके पड़े पराई पड़े आपका जो कैम्रा है वो monitorized camera बाहर आएगा तोटने का दोस्तों बहुत जादा है यहापर डर रहेगा आपने लगा है face unlock तो भी camera बाहर बाहर आएगा थोड़ा सा awkward लगता है ठीक है phone वैसे कोई बुरी बाद नहीं है looking wise देखा जाए तो बहुत अच्छा phone है अगर मतलब देखा जाएना कि बाकी phone को आप छोड़ दो सिर्फ Oppo Reno Z2 की तरफ ध्यान दो Oppo Reno 2 Z की तरफ ध्यान दो overall phone भूत बढ़िया है लेकिन आप market के अंदर इसी price range के अंदर अगर दूसरे phone के साथ compare करते है तो शायद Oppo का जो phone अना market में कहीं भी मतलब अपनी जगे नहीं बना पाएगा मुझे तो यह लगता है बाकी आप क्यों क्या लगता है इस phone के बारे में आप मुझे comment बाएगा हो सकते हैं अपो के जो लवार से उनने मेरे बाद थोड़ी बुरी लेगे दोस्तो मेरा तो काम था आपके छोटी information बताना phone की कम्यों को या फिर उनके कुछ अच्छाईयों को बताना लेकिन यहां पर अच्छाईयों से जादा थोड़ी से मुझे इस phone की कम्या लगी अगर price range की अगर बात करता नहीं यार अगर होता सच्ची और एकदम सच्ची बाते मोवैल्स और गैजेट्स के बारे में लेके आता रहता हूँ फिला दोस वोड़ी में इतना ही keep watching, keep sharing